हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज हम लड्डू बनाने जा रहे हैं। इस लड्डू में ना हम चीनी यूज करेंगे ना हम घी यूज करेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू है, पोष्टिक लड्डू है। सिंपल तरीके से बनाएंगे, झटपट बन जाती है। चलिए बनाते हैं। सिंपल और इजी लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप Poha लिया है। Poha को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, ज़्यादा भुनना नहीं है और इसमें घी तेल वगैरह कुछ नहीं डालना है। बस गैस को ऑन करें, पैन जैसे ही गर्म होता है उसमें Poha डालें और Poha को तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से चला लेना है। तो यहाँ पर ऐसे पोहे को तोड़ कर देखें, जब ऐसे आसानी से टूट जाए ना, बस इसको इतना ही भूनना है। इसके बाद इसको निकाल के दूसरे बर्तन में ठंडा होने के लिए रख दें। अब हम मूंगफली को हल्का सा भून लेंगे। तो यहाँ पर मैंने उसी कप से एक कप मूंगफली लिए हैं। गैस को मीडियम पर रखें, मूंगफली को लगातार चलाते रहें। मूंगफली भूनने के लिए पैन को ठीक से गर्म होना ज़रूरी होता है और उसके बाद थोड़ा सा गैस को आप अपने हीट को कम कर दें और मूंगफली को लगातार चलाते रहें। इस लड्डू को बनाने में मूंगफली को ठीक से भूनना ज़रूरी होता है। मूंगफली से चटकने की आवाज़ आने लगेगी, हल्का हल्का मूंगफली फटने लगेगा, तो वहाँ तक उसको भूनना है। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और मूंगफली को भी ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ, जब मूंगफली ऐसा दिखने लगे ना, ये देखिए। अब इसको ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हाथ से इसको रगड़ के इसका छिलका निकाल देंगे। ये मैं जो मूंगफली यूज कर रही हूँ ये सॉफ्ट वाला छिलका है इसका। मैं हल्का सा इसको ऐसे रब कर देती हूँ, थोड़ा बहुत इसमें छूट भी जाएगा तो कोई बात नहीं, उसको हम पीस देंगे। तो यहाँ पर ऐसे इसको झटक के इसका छिलका निकाल दें। अब इन दोनों चीज़ों को हमें मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। तो मैं यहाँ पर पहले Poha को ग्राइंड कर लूँगी। बस एक बार मिक्सर चलाना है, बहुत ही जल्दी पिस जाती है। इसको अलग बर्तन में रख देंगे। यहाँ पर मैं इसको इसमें निकाल लेती हूँ। अब इसी तरीके से मूंगफली के दाने को भी ग्राइंड कर लेंगे। इस तरीके से मूंगफली पहले डाल दें, उसके बाद एक बार मिक्सर को चला लें। बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, सिर्फ एक बार चलाना है। मूंगफली का स्वाद थोड़ा दरदरा रहता है तो मुंह में अच्छा आता है। तो मूंगफली को बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, बस एक बार चला देना है। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने उसी कप से एक कप गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने हाथ से तोड़ लिया है, मिक्सी में डाल के चला लेना है। गुड़ को पीसने में अगर दिक्कत आती है तो थोड़ा थोड़ा करके पीसे। आपका मिक्सी के जार जितना बड़ा है उस हिसाब से इसको। यहाँ पर मैंने गुड़ को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब जिस बर्तन में हमने Poha को पीस के रखा है उसी में इसको भी डाल देंगे। तो यहाँ पर इस, इसके बाद इन सभी चीज़ों को हमें ठीक से मिलाना है अच्छे से। जो Poha का पाउडर है और जो हमने गुड़ ग्राइंड करके रखा है, तीनों चीज़ों को तब तक अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक हाथ में ये लड्डू की तरह बनने लगे। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। इस लड्डू को बनाने में आप चाहें तो बादाम और किशमिश भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कोई भी चीज़ यूज नहीं किया है, बस सिर्फ तीन चीज़ों से ही बनाया है। इसको अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद इसका हम लड्डू बना लेंगे। बहुत ही पौष्टिक लड्डू होती है और इसमें चीनी घी कुछ नहीं डलता है, इससे ये हेल्दी भी होता है। यहाँ पर आपको छोटे बड़े जिस साइज़ का लड्डू पसंद है ना, उस साइज़ का लड्डू बना लें। इस लड्डू को आप फ्रिज में रख के महीनों दिन तक खा सकते हैं। बहुत ही लंबे समय तक ये चलता है।
और इसको बनाने में आपको मुश्किल से 20 से 30 मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मैं टोटल टाइम बता रही हूँ। यहाँ पे हमारी हेल्दी और पौष्टिक लड्डू बनके तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बने हैं, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आपको बस मूंगफली को ठीक से भूनना है, जिससे मूंगफली में जो कच्चापन है वो नहीं रहे। आपका लड्डू बिल्कुल सही बनेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।